नमस्कार आप देख रहे हैं टार्गेट विन आलोक और मैं हूँ आपके साथ विवेक मिस्रा एट पीम न्यूज बुलेटिन में सबसे पहले हेडलाइन्स पर एक नजर US-CIRF ने जारी किया अंतरराष्टी धार्मिक स्वतंतरतार रिपोर्ट भारत को विशेश चिंता वाले देशों की सूची में किया सामिल राजस्थान पुलिस ने दो नागरिक रक्षा कर्मचारियों को किया गिरफतार ISI को समवेदन सील सूचनाय देने का लगाया आरो तो चलिए अब बड़ी खबरों के साथ बुलेटिन की सुरुवात करते हैं हाल ही में अमेर्की विदेश विभाक ने विश्व के बिभिन देशों में धार्मिक स्वतंतरता की इस्तिती को दर्साने वाली अंतरराष्टी धार्मिक स्वतंतरता रिपोर्ट अमेर्की संसद में प्रस्तुत किया यह रिपोर्ट अंतर राष्टी धार्मिक स्वतंतरता पर अमेर्की आयोग याने USCIRF द्वारा जारी किया जाता है USCIRF अंतर राष्टी मानकों के आधार पर वैस्विक अस्तर पर धार्मिक स्वतंतरता के उलंगन की निगरानी करता है और अमेरिकी राष्टपती, विदेश मंत्री और अमेरिकी संसत को आवस्यक नीतियां बनाने की सिफारिस करता है इस रिपोर्ट में चीन, पाकिस्तान, सौधी अरब और भारत के साथ कुल 14 देशों को विशेश चिंता वाले देशों की सूची में सामिल किया गया है जब किसी देश को विशेश चिंता वाले देशों की सूची में सामिल किया जाता है या नामिक किया जाता है तो इसका अर्थ है उस देश में धार्मिक स्वतंदता का वर्तमान में ब्यवस्थित तरीके से ब्यापत पैमाने पर उलंगन किया जा रहा है भारत को CPC में सामिल करने का मुख्य कारण जम्मू कस्मेर की समवैधानिक इस्तिती, नागरिकता संसोधन अधिनियम, राश्टिय नागरिक रजिस्टर यानी NRC और मॉब लिंचिंग को बताया गया रिपोर्ट के मुताबिक भारत में धार्मेक रूप से प्रेडित मॉब लिंचिंग के मामलों का साम्परदायिक हिंसा से संबंधित मामलों को कानून विदों द्वारा कई बार अंदेखी किया गया है साथी रिपोर्ट में गवरक्षा के नाम पर की जाने वाली भेड हिंसा की घटना और सरवोच न्यायाले द्वारा राम मंदिर निर्मार के संबंध में दिये गए निर्डे और 2018 में सबरी माला मंदिर में महिलाओं के प्रवेश के संबंध में दिये गए निर्डे पर पर गिरफतार किया गया था कि वे पाकिस्तान की जासूसी एजनसी आईसाई को समवेदन सील सूचनाएं दे रहे थे जिसका इस्तिमाल पाकिस्तान भारत विरुधी गतिविधियों के लिए कर रहा था। गिरफतार किया गया आपको बताते चले कि आधिकारिक गोपनीता अधनियम 1923 के तहत उस व्यक्त की गिरफतारी की जाती है जो भारत के खिलाफ साजिस कर रहा हो या भारत के खिलाफ किसी दुस्मन राष्ट का मदद कर रहा हो। इजनसी आईएसाई भारत में आतंगवाद पैलाने और बढ़ावा देने में सामिल है आईएसाई की अस्थापना वर्ष 1947 में भारत पाकिस्तान युद्ध जिसे मुख्रूप सिक कस्मीर का युद्ध कहा जाता है उसके बात किया गया आईएसाई को जम्मू और कस्मीर को पाकिस्तान का हिस्सा बनाने का जिम्मा दिया गया है आईएसाई ने इस कारे को करने के लिए ओपरेशन टूपैक की शुरुवात की ओपरेशन टूपैक आईएसाई द्वारा संचालित एक सैन्य आपरेशन है इस ओपरेशन का उद्धे से भारत को बिगटित करना नेपा का सीधा सरोकार आपकी परिक्षाओं से होगा हाल ही में केंद्री महिला और बाल दिकास मंतरालय ने सिसु मृति दर, मात्रु मृति दर, कुल प्रजननर, जन्म के समय लिंगानुपात, बाल लिंगानुपात सहित, बच्चों और महिलाओं के पोषण और स्वास्त संबंधी मामलों की जाच के लिए जया जेटली की अध्यक्षता में दस सदसे टास्क फोर्स का गठन किया है इस खास किस्म की टास्क फोर्स में विभिन संबंधित विभागों के सचीवों को पदेन सदस के रूप में नॉमिनेट किया गया है यह टास्क फोर्स गरभावस्था और जन्मे के दौरान स्वास्थ और चिकित्सा, मा और बच्चों की चिकित्स की सेहत और पोषण की इस्तिती के साथ-साथ विवा और मात्रुत की आयू के इन सभी के साथ सहसंबंध की भी समिक्षा करेगा यह टास्क फोर्स महलाओं की उच्छ सिक्षा को बढ़ावा देने के साथ साथ मवजूदा कानूनों में उपयुक्त संसोधन का सुझाओ और अपनी सिफारिशों के लिए नए कानून भी सुझाएगा वितमंत्री ने 2021 के बजट प्रस्तुती के दौरान टास्क फोर्स के गठन की घोशना किया था हालही में उत्तर प्रदेश कैबिनेट ने 6 जन्मरी 1956 को लागू हुए उत्तर प्रदेश गोवध निवारन अधनियम 1955 को ससक्त बनाने के लिए उत्तर प्रदेश गोवध निवारन संसोधन अध्यादेश 2020 को मंजूरी दे दी है इस अधनियम का उद्देश गोवध निवारंड अधनियम को संगठित और प्रभावी बना कर गोवनसी पसुँँ की रक्षा और गोकसी की घटनाओं से संबंधित अपराधों को पूर्ण तह रोकना है अभी तक अधनियम में गोकसी की घटनाओं के लिए अधिकतम साथ साल की सजा और तीन लाक रुपए का जुर्माना है जिसे बढ़ा कर दस साल और पांच लाक रुपए कर दिया जा रहा है इसके साथ ही अब गोत तसकरी में सामिल वाहनों की चालक, ओपरेटर और स्वामी भी इस अधनियम के दायरे में आएंगे गौरतलब है कि इस अधनियम में 1958, 1961, 1989 और 2002 में भी संसोधन किया जा चुका है हाल ही में बायोकॉन लिम्टेट की कारेकारी अध्यक्ष किरण मजुमदार को साल 2020 के EY World Entrepreneur of the Year पूरसकार से सम्मानित किया गया 41 देशों की 46 उध्यमियों में से यह पूरसकार जीतने वाली भारत की पहली महिला उध्यमी और तीसरी भारती है इसके अलावा अन्य दो भारती कोटिक महिंद्रा के उध्यकोटिक और इनफोसिस लिम्टेट के सहसंस्थापक एन आर नाराने मूर्ती को भी इस पूरसकार से सम्मानित किया गया आपको बताते चलें कि किरण मजुंदार साल 2011 में सिंगापुर की हाई फ्लक्स लिम्टेट के उलिविया लूम के बाद इस किताब को जीतने वाली विश्व की दूसरी महिला है हाल ही में ACI सेरों की आबादी का आंकलन किया गया जिसमें गुजरात के वन क्षेत्रों में ACI सेरों की आबादी तकरीबन 29 फिजदी बढ़कर 674 हो गई है आपको बता दें कि हर 5 साल में ACI सेरों की आबादी का आंतलन किया जाता है पिछली गर्णा साल 2015 में की गई थी जिसके मताबिक सेरों की संख्या 523 थी हालिया गर्णा 5-6 जून की रात को किया गया पहले यह गर्णा मई में होने वाली थी लेकिन COVID-19 की वजह से इसे अस्थागित कर दिया गया था बीते 5 साल में सेरों की संख्या 151 बढ़ी है अधिकारियों की माने तो सेरों का रेंज भी 22,000 वर्ग किलोमीटर से 30,000 वर्ग किलोमीटर हो गया है गुर्टलब है कि गुजरात के जूनागड़ में गिरबन बाग सन्नक्षित छेतर इस्थित है यह एरिया पूरी दुनिया में ACI बबबर सेरों के लिए विख्यात है 1295 वर्ग किलोमीटर में विश्तित इस आरक्षित छेतर की अस्थापना साल 1913 में ACI सेरों को सन्नक्षन देने के लिए किया गया था हाल ही में QS World University Ranking 2021 जारी की गई QS हर साल World University Ranking जारी करता है इस साल के रिपोर्ट में कुल 1029 विश्विद्यालियों को लेकर सूची तयार की गई है इस रिपोर्ट में अमेरिका की MIT लगातार 9 साल पहले पायदान पर काबिज है जबकि Stanford, Harvard और California University को करमशह दूसरा, तीसरा और चौथा अस्थान मिला है इस सूची में सीर्स 500 संस्थानों में भारत के 8 संस्थानों को जगह मिली है भारती संस्थानों में IIT Bombay सीर्स पर रहकर इस सूची में 172 में अस्थान पर है दिल्ली विश्विद्याले को वैसविक अस्तर पर 501 से 510 रैंक के बीच जगह मिली है गौरतलव है कि QS World University रैंकिंग प्रतेक वर्ष प्रकासित की जाती है यह रैंकिंग Academic, Reputation, Faculty, Student Ratio, International Faculty Ratio जैसे मानकों के आधार पर तैयार की जाती है फिल्हाल इस bulletin में बस इतना ही हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा यह हमें जरूर बताईएगा वीडियो को लाइक करिए दोस्तों के साथ सेर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए और अब मुझे देजिए इजाज़त नमस्कार